हाय फ्रेंड्स, मैं आपका भाई Pawan Nath yogi. आज ये टाटा का एरिस जिप है। इसके टैपिट के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसमें कई बार सस्पेंस रहता है, ये टैपिट रोककर आती है, ये उल्टी सुल्टी डल जाती है, जिससे <clears throat> ये उल्टा स्टार्ट हो जाता है। ये इनलेट मैनीफोल्ड है, इसमें से धुआं आने लग जाता है और साइलेंसर से ये सक्शन करने लग जाता है। इसके लिए आपको मैं बेस्ट ट्रिक बताऊंगा, इसके टेपिट रोकर कैसे इंस्टॉल करते हैं। इसमें टेपिट वगैरह सब मिलाना बताऊंगा, कहाँ पर टेपिट मिलते हैं और टेपिट रोपर रोकर कैसे डलते हैं। एक अच्छा सा छोटा सा वीडियो बनाएंगे। ये वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और सब्सक्राइब के नीचे बेल आइकन का बटन है, घंटे का निशान, उसे दबा दो ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। चलिए देखते हैं, आगे चलते हैं। पहला स्टेप, इसके टैपिट कैसे मिलते हैं। ये इसका फ्लाई व्हील है। इस फ्लाई व्हील पे आपको ये टी का निशान दिख रहा है, इसका मतलब ये टॉप पे है टी। ये निशान कहाँ पे ले जाना है मैं आपको बताऊंगा। ये आपको तीर का एरो दिख रहा है यहाँ पे, इसकी एकदम जस्ट सामने टी लाना है। अभी फ्लाई व्हील घुमाएंगे हम। ये देखिए टी का एरो एकदम सामने आ गया है। अब यहाँ पे इसके टैपेट मिल जाएंगे। ये ग्यारह नंबर के नंबर के बोल्ट है, इसको ढीला करके यहाँ से स्क्रू ड्राइवर से इसके टेपेट सेट कर देंगे। टेपेट फिलर गेज से भी सेट कर सक, कर सकते हो। और यहाँ से अपन देखिए प्ले भी देख सकते हैं, मामूली थोड़ी थोड़ी प्ले कर दे। और फिलर गेज से तो वही मेथड होता है, दस एम एम और बारह एम एम का फिलर गेज। ये देखिए थोड़ी थोड़ी इसमें प्ले रख दे दोनों में। अब ये उल्टा स्टार्ट होता है, इसके लिए भी मैं बताऊंगा आपको। ये उल्टा स्टार्ट तभी होगा कि इनलेट वाला रोकर आउटलेट में डल जाएगा और आउटलेट वाला इनलेट में। ये रोकर उल्टे सुलटे डल जाते हैं तो ये उल्टा स्टार्ट हो जाता है। इसके लिए मैं आपको मेथड बताऊंगा क्या होगा। ये ऊपर का वाल है, ये आउटलेट का वाल होता है। ये देखिए यहाँ पे साइलेंसर है तो ये आउटलेट का वाल हो गया। और ये वाला वाल इनलेट का वाल है, देखिए यहाँ पे इनलेट का मैनीफोल्ड है, ये इनलेट का वाल हो गया। अब बात है रोकर की, तो रोकर कैसे रहेगा, कौन सा रोकर किधर रहेगा, इनलेट का किधर, आउटलेट का किधर। ये देखिए ये आउटलेट का rokar है, ये आउटलेट का rokar, ये इधर गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स की साइड जो होल है ये rokar उसमें डलेगा। ये इनलेट का है, इनलेट का rokar ये देखिए इधर फ्लाई व्हील वगैरह है, वाटर बॉडी, ये इधर की साइड में, इसका इधर की साइड में डल जाएगा नीचे। ये दो खांचे ऐसे आते हैं, देखिए अपने ये tepit ऊपर से ऐसे हैं, वो खांचे ऐसे आएंगे। ये इस वाला खांचा है, इसमें इसमें इनलेट का डल जाएगा। और ये आउटलेट का है, आउटलेट वाले इधर वाला, ये इधर वाला खांचा है, इसमें आउटलेट का डल जाएगा। ये फिर एकदम सही स्टार्ट होगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स। आप लाइक करोगे, आप सपोर्ट करोगे तभी तो चैनल आगे बढ़ेगा। ये आपका ही विश्वास है कि मैं बार-बार वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और आप मेरे वीडियो को देख रहे हो। आ, वीडियो पूरा देखने के लिए thank you friends, सभी मिस्त्री भाइयों को।